Good morning guys, welcome to Vidya24. So guys, आज हम लोग स्टार्ट करेंगे class 12th biology chapter 1। Chapter का नाम है जीवों में जनन, यानी कि रिप्रोडक्शन इन ऑर्गेनिज्म। इस चैप्टर में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं रिप्रोडक्शन कितने प्रकार का होता है और किस प्रकार के रिप्रोडक्शन से क्या लाभ और क्या हानि है, रिप्रोडक्शन क्यों ज़रूरी है। ठीक है, तो पहला पॉइंट है रिप्रोडक्शन का डेफिनेशन। क्या होता है प्रजनन? तो प्रजनन वह प्रक्रिया है, वह प्रोसेस है, वह क्रिया है जिसके द्वारा जीव अपने समान नए जीवों का जन्म देता है, यानी अपनी संतति का, अ, जन्म देता है और अपनी प्रजाति निरंतरता को बनाए रखता है। इसे ही बोलेंगे प्रजनन, इसको ही बोलेंगे रिप्रोडक्शन, जो अपने संतति का निर्माण करता है, अपनी प्रजाति को निरंतर बनाए रखता है। चलिए आगे डिस्कस कर लेते हैं कि प्रजातियों की निरंतरता हेतु प्रजनन की विशेषताएं। तो पहली विशेषता है कि प्रजनन क्रिया में प्रजनन इकाई जैसे युग्मकों से नए जीव या नई पीढ़ी का जन्म होता है। ये पहला विशेषता है कि युग्मक की इकाई, जिसको हम जीन भी बोला जाता है, ठीक है, उनके जरिए नई पीढ़ी का या फिर नया जीव का जन्म होता है। नेक्स्ट पॉइंट है कि इस क्रिया में प्रजनन इकाई बनती है, यानी कि जायगोट, अ, जायगोट नहीं, अ, स्पर्म और ओवम बनता है, जिसको बोला जाता है शुक्राणु और अंडाणु। इस प्रक्रिया के कारण जीव, जीवों की संख्या में वृद्धि होती है। ठीक है, कि एक जीव से, एक माता से जो है अनेक प्रजातियों का, सॉरी, अनेक संततियों का निर्माण होता है। नेक्स्ट है कि इस प्रक्रिया के दौरान डीएनए का द्विखंडन होता है तथा आनुवंशिक गुण पीढ़ी दर पीढ़ी स्थानांतरित होते हैं। ठीक है, द्विगुणन, इसमें क्या होता है, डीएनए का द्विगुणन होता है और आनुवंशिक गुण पीढ़ी दर पीढ़ी स्थानांतरित होता है। यहाँ पर एक क्वेश्चन आएगा, डीएनए का फुल फॉर्म क्या होता है? तो deoxyribo nucleic acid, deoxyribo nucleic acid. तो ये डीऑक्सीराइबो न्यूक्लिक एसिड एक प्रकार का जीन है जो कि क्रोमोसोम में होता है, जो कि सेल के न्यूक्लियस में होता है।
और इनका एक कैरेक्टर है, एक गुण है कि माता-पिता का जो कैरेक्टर होता है, आनुवांशिक जो गुण होता है, उसको डॉटर सेल में या फिर बेटा बेटी में ट्रांसफ़र करवाना। कहने का मतलब ये है कि माता-पिता का हेयर कलर अगर वाइट या ब्लैक है तो बेटा में भी या फिर बेटी में भी उस कैरेक्टर को ट्रांस ट्रांसपोर्ट करवाने का काम है जीन का, यानी डीएनए और आरएनए का। अब बात कर लेते हैं कि प्रजनन के लाभ क्या है, एडवांटेज ऑफ रिप्रोडक्शन। ठीक है, तो पहला एडवांटेज देखा जाए तो प्रजाति की निरंतरता। ठीक है, प्रजाति की निरंतरता यानी कि प्रजाति जो है वो हमेशा बने रखता है, कोई भी ऐसा प्रजाति लुप्त होने के कगार नहीं होता है अगर वो हमेशा रिप्रोडक्शन करे तो। तो प्रजनन के कारण प्रजातियों की निरंतरता बनी रहती है तथा वे विलुप्त होने से बचे रहते हैं। तो प्रजनन इसीलिए ज़रूरी है, इनका एडवांटेज एक प्रकार का बोल सकता लाभ है कि इससे अपनी संततियों की जो प्रजाति है वो निरंतर बने रहता है। नेक्स्ट है विभिन्नताएं। प्रजनन के कारण एक ही जीव में विभिन्नताएं आती है और नए गुण वाले जीव बनते हैं। जैसे कि डार्विन का भी ये कहने कहना था कि लंबे गर्दन वाले जो जिराफ हैं वो सरवाइव कर पाए क्योंकि उस कंडीशन में उनके लिए सूटेबल इन्वायरमेंट थे, लेकिन जो कम हाइट वाले जो जिराफ थे वो डेथ कर गए, वो सरवाइव नहीं, नहीं कर पाए क्योंकि उनके लिए वो इन्वायरमेंट सूटेबल नहीं था। यहाँ पर कहने का मतलब ये है, समझाने का मतलब ये है कि प्रजनन से क्या होता है, विभिन्नता आती है। और यही विभिन्नता का कैरेक्टर जो होता है आगे जीवों को जिंदा रहने में या जिंदा रखने में, संततियों को बनाने में मदद करती है। नेक्स्ट देख लेते हैं कि जीवों की अस्तित्व की बनाए रखना, जीवों की अस्तित्व को बनाए रखना यानी कि प्रजनन के कारण ही पृथ्वी पर जीव एवं जीवन का अस्तित्व संभव है। बिना प्रजनन का हमारे इस पृथ्वी में जीवों का अस्तित्व संभव नहीं होगा। नेक्स्ट देख लेते हैं कि विभिन्नताओं का स्थानांतरण। तो प्रजनन के कारण ही विभिन्नताएं एवं जीवों के लक्षण एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में स्थानांतरित होते रहते हैं और इसमें मुख्य भूमिका निभाता है डीएनए और आरएनए। तो ही जाकर के पीढ़ी दर पीढ़ी लक्षणों का स्थानांतरण हो पाता है।
नेक्स्ट देख लेते हैं प्रजनन की विधियाँ, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। प्रजनन की क्या विधियाँ, ठीक है। तो पहला बात कर लेते हैं कि जीवों की सामान्यतः प्रजनन की निम्नलिखित विधियाँ पाई जाती है, जिसमें से दो डिस्कस करेंगे। एक है अलैंगिक प्रजनन, असेक्सुअल रिप्रोडक्शन, और दूसरा हो गया आपका लैंगिक प्रजनन यानी कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। पहले बात करेंगे अलैंगिक जनन यानी कि एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बारे में, ठीक है। वह जनन विधि है कौन? अलैंगिक जनन प्रजनन वह जनन विधि है जिसमें विशिष्ट जनन कोशिकाएं केवल समसूत्री विभाजन इकाई विकसित होकर नया जीव बनाती है। समसूत्री विभाजन, समसूत्री विभाजन का मतलब होता है समान दो भागों में गुणसूत्रों का विभाजित होना। अलैंगिक प्रजनन द्वारा उत्पन्न संतति क्लोन कहलाती है। क्लोन का मतलब होता है कि हूबहू माता पिता के जैसे। लेकिन आगे बात कर लेते हैं अलैंगिक प्रजनन की विशेषताएं। अलैंगिक प्रजनन की क्या विशेषताएं हैं उनके बारे में डिस्कस करेंगे। तो पहला पॉइंट देख लेते हैं, अलैंगिक प्रजनन में केवल एक ही जनक भाग लेते हैं। मतलब कि इसमें अलैंगिक प्रजनन को आगे बढ़ाने के लिए मेल और फीमेल दोनों की भागीदारी नहीं होता है, इनमें से कोई एक ही प्रजनन क्रिया कर सकते हैं। क्योंकि मेन बात होता है इसमें कोई जायगोट का फॉर्मेशन नहीं होता है, इसमें कोई स्पर्म और ओवम का फॉर्मेशन नहीं होता है, क्योंकि ओवम और स्पर्म का फॉर्मेशन करने के लिए मेल और फीमेल दोनों का जरूरत होता है। लेकिन अलैंगिक प्रजनन में ये प्रोसेस ही नहीं होता है, इसीलिए या फिर मेल या फिर फीमेल दोनों के जरिए संतति का निर्माण किया जा सकता है। नेक्स्ट पॉइंट देख लेते हैं कि इस प्रजनन में प्रत्येक जनक की कायिक कोशिका भाग लेती है। शरीर के हर एक सेल प्रजनन के लिए रेडी रहता है, अतः इसे कायिक प्रजनन भी कहते हैं। नेक्स्ट देख लेते हैं कि इसमें युग्मकों की संलयन यानी कि फ्यूज़न नहीं होता है। फ्यूज़न किसमें होता है? तो लैंगिक जनन में होता है। फ्यूज़न क्या होता है कि फ्यूज़न में स्पर्म और ओवम एक साथ मिल करके और जायगोट का फॉर्मेशन करता है, युग्मनज का फॉर्मेशन करता है। लेकिन लैंगिक जनन में ना ही स्पर्म का फॉर्मेशन होता है, ना ही ओवम का फॉर्मेशन होता है और ना ही संलयन की प्रक्रिया होती है। नेक्स्ट देख लेते हैं कि इसमें विभाजन केवल समसूत्री विधि द्वारा होता है। और लास्ट पॉइंट देख लेते हैं कि नवजात संततियाँ यानी कि जो नया नया डॉटर सेल जो बना अनुवांशिक रूप से समान होता है।
क्लियर है? तो ये विशेषताएं हैं अलैंगिक जनन का। नेक्स्ट देख लेते हैं अलैंगिक जनन की कुछ विधियां। अलैंगिक जनन को भी निम्नलिखित विधियों में बांटा गया है, जैसे कि पहला है आपका विखंडन विधि, दूसरा है आपका मुकुलन विधि, ठीक है। नेक्स्ट अगर देख लिया जाए तीसरा में है प्लाज्मोसेमी या प्लाज्मोरोमी भी बोला जाता है। चौथा नंबर में है गैम्यूल। नेक्स्ट पांचवा नंबर में है कि पुनरुद्भवन या खंडी विभाजन, और छठा नंबर में है बीजाणुधानी द्वारा, ठीक है। तो ये कुछ पॉइंट्स है जो कि छह भागों में बांटा गया है और एक एक करके हम लोग डिस्कस करेंगे। सबसे पहला पॉइंट है जैसे कि विखंडन द्वारा, ये अलैंगिक जनन का पहला रूप है, पहला प्रकार है विखंडन। विखंडन का मतलब होता है फिजन, मतलब टूटना। इस विधि या यह विधि एक कोशिका जीव में होता है, एक कोशिकीय जीव में। इस विधि में एक कोशिकीय या अधिक टुकड़ों में एक कोशिका का एक या एक से अधिक टुकड़ों में विभाजित हो जाता है, ठीक है। यह दो प्रकार का होता है, द्विखंडन और बहुखंडन। कहने का मतलब होता है एक कोशिका का दो टुकड़ों में बट जाना द्विखंडन कहलाता है और एक टुकड़ा का दो से अधिक खंडों में टूट जाना बहुखंडन कहलाता है। तो बाईफ्यूजन या बाइनरी फ्यूजन या विखंडन, विखंडन जो है वो एक कोशिका का दो या दो से अधिक टुकड़ों में बंटना ही विखंडन कहलाता है और ये अलैंगिक जनन का पहला प्रोसेस। दूसरा प्रक्रिया अगर देखा जाए तो मुकुलन विधि या कालिकायन विधि। तो मुकुलन विधि में क्या होता है कि इस प्रजनन में वयस्क जीव के शरीर पर पहले एक उभार बनता है जिसे कली कहते हैं। यह विकसित होकर एक पुनः विकसित पूर्ण विकसित जीव बना देता है। तत्पश्चात यह जनक से अलग होकर के एक नया जीव बन जाता है। इसका अच्छा खासा एक उदाहरण है हाइड्रा। हाइड्रा में क्या होता है कि सबसे पहले एक उभार आता है और उभार आने के बाद जैसे ही ये एडल्ट हो जाता है ये अपनी डॉटर पेरेंट बॉडी से अलग होकर के फिर नया एक बॉडी का निर्माण करता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं अगला पॉइंट कि प्लाज्मी रिमा द्वारा या आ, बाई प्लाज्मोलोमी, ठीक है, प्लाज्मोलोमी। तो ये क्या है, यह बहुकेंद्रकी जीवों में पाया जाता है जिनका जीव द्रव विभाजित होकर के दो जीवों में बढ़ जाता है। जीव द्रव का मतलब हो गया आपका साइटोप्लाज्म। बाद में केंद्रकीय केंद्रक विभाजित होकर पहली जैसे संख्या प्राप्त कर लेता है। कहने का मतलब होता है जिस तरह से एक कोशिका विभाजित होती है, कोशिका विभाजित होने से पहले उनका जो केंद्रक है पहले वो डिवाइड होता है, फिर उसके बाद साइटोप्लाज्म डिवाइड होता है और फिर वो कोशिका दो भागों में बढ़ जाता है, यानी कि दो डॉटर सेल का निर्माण करता है। सेम प्रोसेस है आपका प्लाज्मिटोमी में, प्लाज्मोटोमी में सेम प्रोसेस होता है। इसका अच्छा से एग्जाम्पल है ओपेलोइना और एक है पालीमिक्सा, पालीमिक्सा। तो जितनी भी एग्जाम्पल्स है, एग्जाम्पल्स बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास। Thank you.